हाँ जी, तो आगे बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर सेवन स्टार्ट करते हैं। Chapter number seven is around company analysis. हमने एक बहुत ही ओवरऑल, बहुत ही ब्रॉडर लेवल पे समझे economy analysis, industry analysis. Reality में वैसा नहीं होता है, मतलब होता है बट एग्जैक्टली ये सब चीज़ें नहीं होती, इतने लेवल पे नहीं होती है, कुछ थोड़ा डिफ्रेंसिएशन होता है। मैं अगर कंपनी एनालिसिस की बात करूं, एंड बाय द वे अगर आपको अभी तक ये सीरीज़ बहुत अच्छी लग रही है तो मुझे प्लीज़ कमेंट में लिख के बताओ और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करो। तो अगर मैं कंपनी एनालिसिस की बात करूं तो कंपनी एनालिसिस के अंदर एक बहुत अच्छी बात यह है कि NISM के इस करिकुलम में जो वर्कबुक है, ऑफिशियल वर्कबुक है, उसमें कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं है which is you know away from the reality. ठीक है, जो यहाँ पर है वो सब चीज़ें एक्चुअली में जब आप एनालिसिस करते हो तब चीज़ें परफॉर्म करते हो। हाँ, बट जितनी सब चीज़ें परफॉर्म करते हो वो सारी चीज़ें यहाँ पर कवर्ड नहीं है। Again because the objective is to give you an overview, right. तो हम एक एक करके समझते हैं कि you know क्या क्या चीज़ें इसमें कवर हैं, और आप लोग बिल्कुल आराम से सुनिएगा इस पर्टिकुलर सेशन को। मैं कोशिश करूंगा कि एकदम फ्लो में और बढ़िया story telling kind of a session चले और आप सब लोगों को मज़ा आ जाए सुन के। तो ये वाला सेशन जो है ना, आप आराम से पहले सेशन सुनो, फिर उसके बाद जब आप वर्कबुक पढ़ने जाओगे तो आपके लिए सब चीज़ें केक वॉक जैसी हो जाएंगी। ठीक है, चलो चलिए। तो यार जब मैं कंपनी एनालिसिस की बात करता हूँ उसके पहले मैं थोड़ा सा आपको लेके आता हूँ कि एक जो कंपनी होती है, इस कंपनी का जो भी सक्सेस होता है ना, that is dependent on few factors. वो क्या फैक्टर्स हैं वो समझ लेना एक बार। जैसे मैक्रो इकोनॉमी कैसा परफॉर्म कर रही है, ठीक है, मैक्रो इकोनॉमी कैसा परफॉर्म कर रही है, इंडस्ट्री परफॉर्मेंस वो भी एक फैक्टर रहता है हमेशा, और एक होता है कंपनी स्पेसिफिक फैक्टर कि कंपनी के कुछ कंपनी में कुछ इतना एक्स्ट्राऑर्डिनरी कर रही है जिसके कारण कंपनी सक्सेसफुल है। जैसे अगर मैं इसकी थोड़ी बात करना चाहूं आपके सामने कि कंपनी स्पेसिफिक फैक्टर्स क्या-क्या हो सकते हैं, तो क्या हो सकता है पता है? प्रोडक्शन एफिशिएंसी, की कंपनी बहुत एफिशिएंटली प्रोड्यूस करती है और मिनिमल वेस्ट रखती है, जिसके कारण से कंपनी के मार्जिन्स बहुत ज़्यादा हाई है। ठीक है, फिर बेटर मैनेजमेंट, कंपनी का जो मैनेजमेंट है ना वो चोर नहीं है। The quality of management is extremely high, right, and they are working for the welfare of the company, for the welfare of the shareholders. ठीक है, कंपनी ने over a period of time कोई मोट, अपन इसके बारे में बात करेंगे आज, कोई मोट डेवलप कर दिया है, कुछ ऐसा डेवलप कर दिया है जिसके कारण से आसपास कोई फटक नहीं सकता उसके। जैसे कोई कंपनी बताओ जिसने अपने आसपास इतना मजबूत किला डेवलप कर दिया है कि उसका कॉम्पिटिटर उसके आसपास नहीं आ सकता, जैसे एप्पल। देखो आप सैमसंग कितनी भी तारीफ कर लो, बट एप्पल एप्पल है, सैमसंग सैमसंग है, राइट। तो ये कुछ फैक्टर्स होते हैं जो कंपनी स्पेसिफिक फैक्टर होते हैं और इन तीनों फैक्टर्स से मिलके ही कंपनी की सक्सेस डिफाइन होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन। तो NISM ये बोलता है कि अगर आपको कंपनी का एनालिसिस करना है तो उसमें सबसे पहला काम आप जो करते हो वो करोगे कंपनी के बिजनेस को समझना और कंपनी के बिजनेस मॉडल को समझना, ठीक है। अब अगर मैं आपको ऐसे ही बताऊं कि कंपनी का बिजनेस और बिजनेस मॉडल कैसे समझा जाता है, तो देखो जैसे सिंपल सा लॉजिक है और इसमें है ना कोई आप आ, इसको कोई बहुत बड़ा हवा मत बनाना, क्योंकि अगर आप यहाँ पर डर गए ना <coughs> तो शायद आप कभी भी लाइफ में रिसर्च कर में करियर नहीं बना पाओगे। एंड इस चैप्टर ऑनवर्ड्स आपको थोड़ा सा फ्लेवर आना शुरू होगा कि अपने इक्विटी रिसर्च cohort में थोड़ी सी सिमिलैरिटी आपको समझ में आएगी कि बिल्कुल एकदम five percent of the part of that entire thing, right. तो जैसे आपको किसी कंपनी का बिजनेस समझना है तो आप क्या क्या समझोगे कि भाई कंपनी क्या करती है, कंपनी क्या बनाती है, कंपनी किन लोगों से सामान लेती है, कंपनी उसको कैसे प्रोसेस करती है, कंपनी किन लोगों को सामान बेचती है, ठीक है। तो बेसिकली अपने को कंपनी के आसपास जितना भी सब कुछ होता है वो चीज़ समझनी है। अभी अगर मैं जैसे आपको ऐसे ही बता दूं और आप किसी के ऊपर भी कर सकते हो, जैसे फॉर एग्जांपल आप एल टी फूड्स ले रहे हो, ठीक है, एल टी फूड्स जो दावत या इंडिया गेट चावल वाले हैं कंपनी, दोनों में से कोई एक कंपनी है वो ले रहे हो और आपको इसका बिजनेस मॉडल समझना है, तो भाई आपको समझना पड़ेगा कि इनका बिजनेस मॉडल क्या है। क्या इनके खुद के फील्ड्स हैं क्या, समझ रहे हो, क्या ये फील्ड्स लीज पे लेके खुद का चावल उगा रहे हैं या फिर ये डायरेक्टली फार्मर से प्रोक्योर करते हैं, ठीक है। क्या ये ऐसा कर रहे हैं? देखो ये एक तरह का बिजनेस मॉडल है कि फार्मर से नया चावल प्रोक्योर करा, उसको स्टोर करा, ठीक है, उसको स्टोर करा, एजिंग करी उसकी, फिर पैकेज और सेल, ठीक है, ये एक बिजनेस मॉडल है। दूसरा बिजनेस मॉडल क्या है पता है? बाय एजेड राइस, हमने खरीदा ही पका पकाया चावल, उसको पैकेज करके सेल कर दिया। आपको समझना पड़ेगा कि कंपनी कैसे काम कर रही है। ये कहाँ से पता चलता है? आपको एनुअल रिपोर्ट से पता चलेगा। कंपनी के बारे में आप जितना पढ़ते जाओगे, कंपनी की वेबसाइट पे जाओगे, <coughs> अबाउट अस में जाओगे तो वहां पर पता चलेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको एक बेसिक एग्जाम्पल बताऊं, तो मैं आपको बताता हूँ वरुण बेवरेजेस लिमिटेड, राइट। अभी आप वरुण बेवरेजेस लिमिटेड अगर देखते हो तो वरुण बेवरेजेस लिमिटेड इंडिया में पेप्सी के लिए पेप्सी बनाती है और डिस्ट्रीब्यूट करती है, ये दो काम कर रहे हैं, ठीक है। तो वरुण बेवरेजेस का क्या काम है पता है? वरुण बेवरेजेस का काम है टू एक्वायर द सिरप। ये सिरप खरीदते हैं पेप्सी से, ठीक है, फिर मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, उसको डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। ये पूरा का पूरा काम वरुण बेवरेजेस का। क्या एडवर्टीजमेंट वरुण बेवरेजेस कर रही है? मतलब पेप्सी के लिए जो एडवर्टीजमेंट हो रहा है, ठीक है, जो एडवर्टीजमेंट वगैरह रन हो रहे हैं, क्या मार्केटिंग वरुण बेवरेजेस देख रही है? बिल्कुल भी नहीं। वो कौन देख रहा है? वो पेप्सी देख रही है। तो डिमांड पुल करने का काम किसका है? पेप्सी का है। डिमांड पुल करने का काम किसका है? पेप्सी का है। डिमांड पुल करना मतलब डिमांड, मार्केट में डिमांड क्रिएट करने का काम किसका है? पेप्सी का है। वरुण बेवरेजेस का काम क्या है? डिमांड फुलफिल करने का काम है। समझ रहे हो आप? ये आपको कहाँ से पता चला? बेसिक एनुअल रिपोर्ट पढ़ के। बेसिक एनुअल चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं वो लोग कि हम लोग कैसे काम करते हैं। कोई भी कंपनी की आप एनुअल रिपोर्ट पढ़ोगे ना, इनिशियली शुरुआत में ही वो चिल्लाना शुरू कर देते हैं कि भाई देखो हम लोग ऐसे काम करते हैं, हम लोग ऐसे काम करते हैं, हम लोग ऐसे काम करते हैं, ठीक है। और हर कंपनी का बिजनेस मॉडल अलग है, ठीक है। हर कंपनी में कई कई कंपनीज ऐसी हैं, कई सेक्टर्स ऐसे हैं जहां पर टर्मिनोलॉजीज ही अलग यूज होती हैं। जैसे बैंकिंग सेक्टर है, राइट। अब बैंकिंग सेक्टर के अंदर नेट इंटरेस्ट मार्जिन, ठीक है, gross NPA ratio, net NPA ratio, capital adequacy ratio, ये सब एक्सक्लूसिवली यूज्ड फॉर देम। समझ रहे हो आप मेरी बात में क्या बोल रहा हूँ? तो आपको बहुत ही फ्री और मोल्डेड होके और high sense of common sense use करते हुए, अपना कॉमन सेंस एक हाई ऑर्डर लेवल थिंकिंग पे यूज करते हुए किसी कंपनी का बिजनेस मॉडल समझना पड़ेगा। यहाँ पर आपको कुछ रटना नहीं है, समझ रहे हो? जब आप ये एक्सरसाइज एक्चुअल में करोगे और करके देखना ना, क्या प्रॉब्लम है, कोशिश तो करके देखना एक बार। कोई भी एक रैंडम कंपनी उठाओ, उसका बिजनेस मॉडल समझो कैसे काम करती है, क्या काम करती है, ठीक है। चैलेंजिंग कंपनी उठाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं। जरूरी है क्या डोमिनोज उठाओगे हमेशा, जुबिलेंट फूड वर्क उठाओगे? सबको पता है क्या काम करती है, पिज्जा बनाती है, पिज्जा बना के बेचती है। अब क्या कर लोगे उसमें, नया क्या बिजनेस मॉडल निकाल दिया आपने? आपको उठाना है तो किसी केमिकल कंपनी का उठाओ, दीपक नाइट्रेट का उठाओ, देखो समझो क्या करती है कंपनी। एफ एल इंडिया का उठाओ, देखो समझो क्या करती company, F L, F L, A F F L E, समझ रहे हो? आपको, आपको अगर बिजनेस मॉडल स्टडी करनी है, टाटा टेक्नोलॉजी का स्टडी करो, राइट। NISM आपको बताता है कि कंपनी के अंदर प्राइसिंग पावर कंपनी की कैसी है, मतलब क्या कंपनी के पास प्राइसिंग पावर है, अगर वो प्राइसिंग पावर है तो क्या वो सस्टेनेबल प्राइसिंग पावर है। लाइक फॉर एग्जांपल मैं समझाता हूँ सबसे पहले तो कि प्राइसिंग पावर का मतलब क्या होता है, ठीक है, और सस्टेनेबिलिटी ऑफ प्राइसिंग पावर का क्या मतलब होता है।
<coughs> किसी कंपनी के पास अगर प्राइसिंग पावर है तो इसका क्या मतलब है पता है? इसका मतलब ये है increase in power plus increase in quantity, sorry power नहीं, increase in price, increase in price plus increase in quantity. कि आपने प्राइस बढ़ा दिया कंपनी किसी प्रोडक्ट का, उसके बावजूद भी जो सेलिंग क्वांटिटी है वो बढ़ गई, ठीक है। अगर आपकी कंपनी ऐसी है तो आपके पास प्राइसिंग पावर है कि आप अपने प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ा रहे हो और उसके बाद भी लोग ज़्यादा खरीद रहे हैं। क्या पार्ले जी के पास प्राइसिंग पावर है? पार्ले कंपनी के पास प्राइसिंग पावर है? आपको लगता है कि अगर वो पाँच रुपए का बिस्किट छः रुपए का बिकेगा तो लोग खरीदेंगे, ज़्यादा खरीदना शुरू कर देंगे, या जितना बिक रहा है उतना भी खरीदना, उतना भी बिकेगा? इधर इक्वल टू, मतलब या तो सेम रहती है क्वांटिटी या फिर बढ़ती है, जरूरी नहीं हमेशा बढ़े। लेकिन क्या पार्ले जी के केस में आपको ऐसा लगता है कि आपको ऐसा लगता है कि अगर <coughs> अगर आपको ऐसा लगता है कि अगर कोई एफएमसीजी कंपनी, डिटर्जेंट कंपनी है, लक्स साबुन बनाने वाली कंपनी, वो दस रुपये बढ़ा दे अपने साबुन पे कि थर्टी रुपीज़ का सोप बार जो आता है वो फोर्टी रुपीज़ का हो गया, आपको लगता है उसकी सेम क्वांटिटी सेल होना शुरू होगी? नहीं होगी, राइट, बिकॉज वहाँ प्राइसिंग पावर नहीं है। तो सर कौन सी कंपनीज ऐसी हैं जिनके पास प्राइसिंग पावर है? आप देखो, एक कंपनी का तो नाम मैं आपको बताता हूँ, ये आपका असाइनमेंट नंबर वन है, आप मेरे को नीचे बताओ। दूसरी और ऐसी कौन सी कंपनीज हैं आपके हिसाब से जो अपने प्रोडक्ट की जब प्राइस बढ़ाती हैं तो उन प्रोडक्ट की सेल्स बढ़ जाती है। आईफोन 11 से महंगा आईफोन 12, आईफोन 12 से महंगा आईफोन 13, आईफोन 13 से महंगा आईफोन 14, आईफोन 14 से महंगा आईफोन 15, और हर अपग्रेड की क्वांटिटी पिछले वाले से ज़्यादा सेल हो रही है, राइट। तो कुछ तो है कंपनी के पास। क्या है कंपनी के पास? प्राइसिंग पावर है। आपको समझ में आ रहा है क्या ये pricing power sustainable pricing power है? देखना कंपनी, देखो यार कभी भी ध्यान रखना, जब कंपनी को टॉप लाइन की ग्रोथ करनी है, टॉप लाइन मतलब रेवेन्यू, ठीक है, जब भी कंपनी को टॉप लाइन रेवेन्यू बढ़ाना है ना, ग्रो करना है, तो वो दो तरीकों से बढ़ सकता है। एक बढ़ सकता है इंक्रीज इन प्राइस, कि आप प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ा दो तो आपका टोटल सेल्स वैल्यू बढ़ जाएगा। और एक बढ़ सकता है इंक्रीज इन क्वांटिटी, कि आप सेल्स क्वांटिटी बढ़ा दो, कि प्राइस तो सेम है लेकिन अब ज़्यादा माल बिक रहा है उसी कीमत पे, तो मेरे को टोटल सेल्स वैल्यू ज़्यादा आ रही है। आपके हिसाब से सबसे ज़्यादा बेस्ट कौन सा है? मेरे हिसाब से ये ज़्यादा बढ़िया है कि आप मार्क क्वांटिटी ज़्यादा बेच के अपनी सेल्स बढ़ रहे हो, क्योंकि ज़्यादा लोग, ज़्यादा नए लोग जुड़ रहे हैं, ठीक है। ये है ना, ये बहुत डिफिकल्ट होता है। प्राइस बढ़ा पाना क्या हर कंपनी के बस की बात होती है कि नहीं होती? अपन ने भी समझा ना, एफएमसीजी कंपनीज प्राइसिंग नहीं बढ़ा सकती, एप्पल बढ़ा देती है। दूसरी कौन सी कंपनी बढ़ा सकती है प्राइस और उसकी क्वांटिटी सिमिलर रहेगी या बढ़ेगी, ये आप मुझे कमेंट में बताओगे, राइट।
बट जब कोई कंपनी प्राइस बढ़ाती है तो वैसे तो बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, बट मैं यहाँ दो फैक्टर्स कवर करूंगा। एक, <coughs> उस कंपनी के पास एब्सोल्यूट प्राइसिंग पावर है और अब वो अपने मार्जिन एक्सपेंशन मतलब अपने प्रॉफिट को बढ़ाना चाहती है, एप्पल जैसी कंपनी। दूसरा, दूसरा एग्जाम्पल, दूसरा एग्जाम्पल होता है प्राइस बढ़ने का कि जब रॉ मटेरियल की कॉस्ट जरूरत से ज्यादा बढ़ गई। कब बढ़ेगी पता है? जब raw material cost is increased. जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो टाटा स्टील है, टाटा स्टील पाइप्स बनाता है, इसने पाइप्स की कीमत में 25% इंक्रीज कर दिया। क्यों कर दिया पता है? इंक्रीज क्यों कर दिया 25% increase? The reason is global steel prices 20% से बढ़ गए। ग्लोबल स्टील, ग्लोबल में जो स्टील का प्राइस है ग्लोबली वो 20% जंप मार गया, तो इसको करना पड़ा, right. Now here the price has been increased, but क्या टाटा के पास प्राइसिंग पावर है? कल को अगर जब वापस से स्टील प्राइसेस नीचे आ जाएंगे तो क्या टाटा को प्राइस फिर से कम करने पड़ेंगे या टाटा ये बढ़े हुए प्राइस पे बेचता रहेगा? सोच के बताओ, मेरे को जवाब दो यार। जब ग्लोबली स्टील प्राइस नीचे आ जाएगा और टाटा अपने प्राइस कम नहीं करेगा और बाकी कंपटीटर अपने प्राइस कम कर देंगे, तो क्या टाटा अपना मार्केट, अपना कस्टमर लूज कर देगा क्या? समझ रहे हो आप मैं क्या बोल रहा हूं? यहां पर प्राइसिंग पावर तो है, समझ रहे हो, प्राइस तो बढ़-, बढ़ा पा रहे हो आप सेम, क्योंकि आपने पूरे सिंडिकेट बना के पूरी इंडस्ट्री ने प्राइस बढ़ाया है, तो कंज्यूमर के पास कोई ऑप्शन नहीं है, दे कैन नॉट डेफर। मकान खुल चुका है अब, अब पाइप डलने ही डलने, समझ रहे हो। तो छ-, कोई 2 महीने 3 महीने मकान ओपन नहीं रख सकता है, तो खरीदना ही पड़ेगा। बिल्डिंग मटेरियल की क्वालिटी यही होती है कि कि-, किसी भी भाव में आपको सीमेंट लेनी पड़ेगी, भले ही सीमेंट में आग लग गई हो, रोज 50 रुपए बढ़ रहे हैं, राइट। तो यहां पर प्राइस तो बढ़ा दिया, लेकिन क्या ये सस्टेनेबल है? यहाँ सस्टेनेबिलिटी फैक्टर है? नहीं है। आई होप ये आपको समझ में आया होगा बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। चलो चलिए अगला कंसेप्ट समझिए, कंपटीशन इंटेंसिटी। कंपटीशन इंटेंसिटी का क्या मतलब है पता है? कंपटीशन इंटेंसिटी का मतलब है कचरा मार्केट। मतलब मैं अगर ऐसा बोलूं तो कचरा मार्केट यानी कचरा मार्केट यानी इसको आप लिखो हाईली कमोडिटाइज्ड, ये वर्ड नया होगा आपके लिए, ठीक है। एवरीवन सेलिंग सेम और सिमिलर प्रोडक्ट, सब यहाँ तो सेम प्रोडक्ट बेच रहे हैं या सिमिलर प्रोडक्ट बेच रहे हैं, ठीक है।
<coughs> जैसे कि जब आप स्ट्रीट शॉपिंग पे जाते हो, समझ रहे हो आप, जब आप स्ट्रीट शॉपिंग पे जाते हो और आप देखते हो कि वहाँ पर जो ये लोकल वॉचेस होती है ना सौ दो सौ रुपये वाली, जो आपको प्लेटफॉर्म्स पे सजी रहती है, मतलब वो अपनी टेबल पे बिछा के रखता है अलग अलग, और आप देख सकते हो। Now that is highly commoditized, right. आप वहाँ पर जाके कोई क्वालिटी वॉलिटी के चक्कर में नहीं जा रहे हो, जो सस्ता दे देगा ना, दो वॉचेज हैं, ठीक है, सिमिलर वॉच है दो, जो सबसे सस्ता दे देगा आप उससे खरीद लोगे, आपकी कोई ब्रांड लॉयल्टी नहीं है वहाँ पर, समझ रहे हो आपकी मैं कोई शॉप लॉयल्टी या ब्रांड लॉयल्टी है, ठीक है। वहाँ पर कंपटीशन इतना ज़्यादा इंटेंसिफाई है, एक ही चीज़ को बेचने वाले इतने सारे लोग हो गए हैं कि अब वहाँ पर प्रोडक्ट डिफरेंट, कोई प्रोडक्ट की कीमत नहीं रह गई है, अब वहाँ पर सिर्फ प्राइस का बोलबाला है कि जो सबसे सस्ता देगा उसके वो बादशाह है। जैसे मेरे को एक बात बताओ, अगर एक एप्पल का फ़ोन है तो एप्पल या कंपनी, मोबाइल कंपनी, क्या मोबाइल कंपनी एक इंटेंस कॉम्पिटिटिव मार्केट है क्या? सोच के देखो आप, एप्पल के पर्सपेक्टिव से बात करूँ तो, एप्पल के पर्सपेक्टिव से प्रीमियम सेगमेंट में बात करोगे तो there it's not a intense competition market, but वहीं पर ही अगर आप स्टार्ट एंट्री लेवल सेगमेंट पे आ जाते हो दस हज़ार रुपये वाले पे, तो it is a highly intensive competitive market, ठीक है। वहां पर क्या दस हज़ार रुपये का बजट है भैया, कौन सा फोन लेना है, ब्रांड कौन सा है, आप बता दो जो नए फीचर में। अब now it does not make any difference for that user who is buying the phone for ten thousand rupees के वो ओप्पो का ले रहा है, वीवो का ले रहा है, मोटोरोला का ले रहा है, सोनी का ले रहा है, कौन सा फोन ले रहा है, उसको उससे मतलब नहीं, उसको चाहिए कि जो सबसे दस हज़ार में सबसे लेटेस्ट फोन है वो दे दे, राइट। यहाँ पर एक ही प्रोडक्ट है, एक ही इंडस्ट्री में ऑपरेट हो रहा है, but different commodity, different market, different customer जो है वो अलग-अलग तरीके से अपना मार्केट क्रिएट किए हुए, ठीक है। ये कंपटीशन इंटेंसिटी रहती है। चलो हाँ जी, अब यहाँ पर कॉम्पिटिटिव एडवांटेज करके कंसेप्ट है, इसी को मोट भी बोला जाता है। कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मतलब आपके पास ऐसा क्या है जिसके कारण से आप दूसरों से बेहतर मार्जिन्स पे ऑपरेट कर पा रहे हो, ठीक है। तो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज दो तीन तरीके से हो सकते हैं, और ज़्यादा तरीके से भी हो सकते हैं, बट ये दो तीन तरीके से हो सकते हैं। नंबर वन, प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन। मेरा प्रोडक्ट मैंने लोगों से अलग कर दिया। My product is so premium that my product it's my advantage, कि आदमी को मेरा प्रोडक्ट खरीदने मुझ-, मेरे पास ही आना पड़ेगा। जैसे कि रॉयल इनफील्ड, जावा आ गई आके चली गई, होंडा आ गई आके चली गई, ट्रायम्फ आ गई आके चली गई, हार्ले डेविडसन बोरिया बिस्तर बांध के चली गई वापस, फिर से आ रहे हैं वो हीरो के through, right. They have created a product for themselves. Again, I'm taking example of Apple. What should I do? It's such a beautiful business, right? तो अपना प्रोडक्ट डिफरेंशिएट करा लोगों से, उसके कारण वो प्रोडक्ट को ज्यादा प्रॉफिट पे बेच के हायर मार्जिन, हायर प्रॉफिट जिसको ज़्यादा प्राइस पे बेच के एक हायर मार्जिन प्रोडक्ट बना पाए, एक हायर मार्जिन बिजनेस क्रिएट कर पाए। तो अगर आपको प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन कंटिन्यूटी में चाहिए तो what you need to do, you need to invest in R and D. ठीक है, आपको आर एन डी के अंदर इन्वेस्ट करना पड़ेगा and it has to be a constant innovation. आपको कंसिस्टेंट बेसिस पे इनोवेट करना पड़ेगा। ठीक, अगर मैं बोलूं दूसरी कोई चीज, कोई आपका एडवांटेज है, the second kind of advantage we could have is the pricing advantage, right. क्या आप, आप इतना सस्ता प्राइस रखते हो मार्केट में कि you know लोग आपके पास सिर्फ इसीलिए आ रहे हैं because your price is very cheap. Like for example, example दूंगा डी मार्ट, समझ रहे हो, people are going to D Mart because they know कि साला यहाँ पाँच रुपए का पार्ले जी बिस्किट भी मेरे को चार रुपये पिचहत्तर पैसे में मिलेगा। समझ रहे हो आप मेरी बात में क्या बोलना चाह रहा हूँ? वो अपने आप में उसने बोरिया बिस्तर बंद करवा के माना, वो जब तक उसने बिग बाजार को पूरा समेटवा नहीं दिया इंडिया से तब तक माना ही नहीं। बिग बाजार गया, राइट, वी मार्ट पूरा का पूरा खत्म होने की कगार के ऊपर आ गया। अब सिर्फ रिलायंस रिटेल और इनके बीच में टक्कर है, मोर वोर तो ऐसे ही सिमटे हुए हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं। बट यहाँ प्राइसिंग पावर में या प्राइसिंग में, चीप प्राइसिंग, लोअर प्राइसिंग में इशू किस चीज़ का आता है पता है? The only issue is sustainability, कि क्या आप इस प्राइस को, इस सस्ते प्राइस को हमेशा के लिए मेंटेन कर पाओगे। अगर आप देखोगे तो एवेन्यू सुपर मार्ट जो डी मार्ट की कंपनी है, उनके साथ ये प्रैक्टिकल दिक्कत आना शुरू हो गई है। कारण क्या है कि आपने शुरुआत से अपनी प्राइसिंग एकदम मिनिमल रखी, वो मिनिमल प्राइसिंग के कारण आप एक लिमिटेड मार्जिन में ऑपरेट कर पा रहे थे, कम कम प्रॉफिट में ऑपरेट कर पा रहे थे, ठीक है। अब क्या है ना, अब यहां से अगर आपको ग्रोथ चाहिए और आगे बढ़ना है तो इनको हाई मार्जिन प्रोडक्ट्स बेचना शुरू कर, ज़्यादा फोकस रखना पड़ेगा। प्रॉब्लम कहाँ आ रही है पता है? एवेन्यू सुपर मार्ट में अगर आप जाके देखोगे तो जो ग्रोसरी और एफएमसीजी बिजनेस है उनका, वो एक लो मार्जिन बिजनेस है, लेकिन जो एपेरल बिजनेस है, जो यूटेंसिल बिजनेस है, जो इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस है, वो एक हाई मार्जिन बिजनेस है। और Avenue Supermart is facing the down growth, the de growth of apparel business. Apparel business उनका डाउन जा रहा है पिछले कुछ क्वार्टर्स से, and it is raising a concern for them कि हम आगे ग्रोथ कैसे कर पाएंगे, right. Why it is happening? Because the major business, right, it's the low pricing business. मैं क्या बोल रहा हूँ, ग्रोथ में सस्टेनेबिलिटी इशू आ जाएगा, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी आपके बिजनेस में।
अच्छा, फिर बेटर एग्जीक्यूशन। बेटर एग्जीक्यूशन मतलब चीजों को बहुत लाजवाब तरीके से एग्जीक्यूट कर देना, वो भी कॉम्पिटिटिव एडवांटेज हो पाता है। अगर मैं कोई एक कंपनी का नाम इसमें आपको लेके बता दूं, कोई एक कंपनी इंडिया में जो सबसे बेटर एग्जीक्यूट करती है चीज़ों को, वो है एशियन पेंट्स। आप इसके बारे में पढ़िएगा, एशियन पेंट्स का डिलीवरी, डिलीवरी एल्गोरिदम के बारे में, उन्होंने जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बना रखा है। Similarly VBL also amazing distribution network, Varun beverages limited, right. तो ये चीज़ों को बहुत शानदार ढंग से एग्जीक्यूट कर पा रहे। चलिए अगला देखते हैं। अगला जो आप बचपन से पढ़ रहे हो वापस एक बार आ गया, स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट। ये बात ध्यान रखना, ये दोनों जो रहेंगे ना ये इंटरनल रहेंगे, ठीक है, और ये दोनों जो रहेंगे ये एक्सटर्नल रहेंगे। ये अगर आपने संभाल लिया तो काम हो जाएगा, ठीक है। जैसे स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट, अगर मुझे अभी क्विकली आप लोगों के सामने रेमंड का करना हो, अगर मुझे रेमंड का करना हो तो मैं कैसे करूंगा? रेमंड की स्ट्रेंथ क्या है पता है? लेगेसी, ब्रांड नेम, ये इंटरनल है ना, अंदर बना हुआ। वीकनेस कहां पर आ रही है? प्रमोटर इश्यूज। अपॉर्चुनिटी क्या है रेमंड के पास? नई अपॉर्चुनिटी क्या है? एथनिक मार्केट में घुस सकता है, कुर्ते पजामे के मार्केट में आगे जा सकता है। थ्रेट कहां पर है? Changing fashion and need of youth, ये थ्रेट हो सकता है कंपनी का। समझ रहे हो? बेसिक, एक बहुत बेसिक लेवल पे इसको पढ़ लोगे तो आपका सॉर्ट हो जाएगा। नोट्स बहुत प्यारे बने, ठीक है। फिर मैनेजमेंट क्वालिटी पे अगर आपको जाना है ना, और मैं आपको एक्चुअली में सजेस्ट करूंगा कि आप, क्योंकि ये है ना जस्टिफाई नहीं हो पाएगा अगर मैं यहाँ पर पाँच दस पंद्रह मिनट में आपको कुछ भी समझा दूंगा ना मैनेजमेंट पे, तो इट वोंट बी दैट मज़ेदार, मज़ा नहीं आ पाएगा आपको। अपन लोगों ने ना अपने ही चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे पूरी मैनेजमेंट एनालिसिस की सीरीज़ है, मैनेजमेंट एनालिसिस की पूरी सीरीज़ है। ये सीरीज़ है ना, ये सीरीज़ आप पूरी जाके देखो और खुद की आप एक रिपोर्ट बना सकते हो मैनेजमेंट एनालिसिस की। क्या मैनेजमेंट कॉम्पिटेंट है, गवर्नेंस स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। देखो मैं उड़ाना नहीं चाहता कुछ भी, यहाँ पर जाओ आराम से समझो, एग्जाम दे देना, एग्जाम तो देके पास हो ही जाओगे, एग्जाम पास करने के लिए थोड़ा ना पढ़ रहे हो यहाँ पर, ठीक है। But here if you go and you know watch those four five sessions, you will be a wiser person in terms of management analysis. ये मेरी गारंटी है। तो हमने अभी तक जितना पढ़ा है उसको आप अच्छे से अपनी वर्कबुक से पढ़ो, नोट से पढ़ो, और मैं मिलता हूँ आपको अगले सेशन में। This is Parth Verma signing off, bye bye.